उत्तराखंड के राज्य की पुष्कर सिंह Dhami Sarkar ने उत्तराखंड में भू कानून का संशोधित खाका तय करने को कमेटी का गठन करने का फैसला लिया और राज्य में चुनाव से ठीक पहले कई संगठन और विपक्षी दल मजबूत भू कानून बनाने की मांग को लेकर अभियान चलाए हुए हैं। और मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि राज्य में कृषि और उससे संबंधित क्षेत्रों के विकास, पलायन की रोकथाम और स्वरोजगार के अवसर पैदा करने के लिए उच्च स्तरीय समिति बनाई जा रही और वहीं पूर्व मुख्य सचिव सुभाष कुमार इस समिति के अध्यक्ष होंगे। समिति वर्तमान भूविधियों का अध्ययन करेगी और सुझाव लेगी और धामी ने कहा कि सरकार की कोशिश ऐसी व्यवस्था लागू करने की है जिससे राज्य का औद्योगिक विकास भी ना रुके और साथ ही पलायन को रोकने के लिए भी ये सहयोग हो। उत्तराखंड के भगवानपुर क्षेत्र के गाँव में डीएम के आदेश पर एसडीएम ने वैक्सीनेशन केंद्रों का निरीक्षण किया और साथ ही वैक्सीनेशन में कोई कोताही न बरतने के निर्देश दिए। और वहीं मंसूरपुर में अभी तक किसी भी ग्रामीण को वैक्सीन नहीं लग पाई थी। इस बार एसडीएम टीम को लेकर गाँव पहुँची और वैक्सीनेशन करवाया। भगवानपुर क्षेत्र के 10 से अधिक गाँवों में कोरोना टीकाकरण कम होने के कारण डीएम ने गुरुवार को क्षेत्र के गाँव में वैक्सीनेशन केंद्रों का औचक निरीक्षण किया था और इस दौरान डीएम ने एसडीएम को प्रतिदिन क्षेत्र के गाँव में केंद्रों का निरीक्षण कर शत प्रतिशत टीकाकरण कराने के निर्देश दिए थे। और वहीं शुक्रवार को एसडीएम स्मिता परमार आसवाल ने टीम के साथ क्षेत्र के ग्राम बंदरजुड़ और छापुर जैसे गाँव में वैक्सीनेशन केंद्रों का निरीक्षण किया और एसडीएम ने बताया कि गाड़ क्षेत्र के गाँव में इंटरनेट की समस्या होने के कारण धीमी गति से टीकाकरण हो रहा और ऐसे में ग्रामीणों की लाइन लगवाकर टीकाकरण कराया जा रहा है। वहीं एसडीएम ने क्षेत्र के ग्राम सह मंसूरपुर में पहली बार टीम को ले जाकर बयासी ग्रामीणों को पहली डोज लगवाई और उन्होंने बताया कि जल्द ही गाँव में शत प्रतिशत वैक्सीनेशन पर कर दिया जाएगा। उत्तराखंड में मैदान से लेकर पहाड़ों तक लगातार बारिश हो रही और इस बीच पहाड़ी इलाकों में शुक्रवार देर रात हुई तेज बारिश के बाद आज शनिवार को हरिद्वार में गंगा खतरे के निशान से ऊपर पहुँच गई। सुबह से ही गंगा का जल स्तर दो सौ तिरानवे दशमलव पाँच मीटर पर चल रहा है, जबकि वार्निंग लेवल दो सौ तिरानवे मीटर है और वहीं बैराज की क्षमता दो सौ चौरानवे मीटर है। साथ ही बारिश से नाले भी उफान पर चल रहे हैं। इससे हरिद्वार देहात के कई इलाकों में बाढ़ का खतरा भी बढ़ गया है और लालढांग मीठी बेरी में बने पुल की ठोकर में रवासन नदी कटाव करती नजर आ रही है। और वहीं जिससे कई गांवों में पानी भरने लगा है। और यूपी सिंचाई विभाग के एसडीओ शिव कुमार कौशिक ने बताया कि गंगा के खतरे के निशान से ऊपर पहुँचने के बाद बैराज से अलर्ट जारी कर दिया गया। और वहीं मौसम विभाग की बात करें तो मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे में नैनीताल, चंपावत, बागेश्वर और पिथौरागढ़ जैसे जिलों में भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग की ओर से इन जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। हरिद्वार, देहरादून, पौड़ी के कुछ स्थानों में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई। मौसम वैज्ञानिकों ने बारिश के साथ ही राज्य के कुछ इलाकों में आकाशीय बिजली गिरने की भी संभावना जताई है। राशन कार्ड का आधार से लिंक कराने पर प्रशासन ने फिर से फोकस शुरू कर दिया। जिले में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम की चालीस हजार यूनिटों पर जल्द ही कैंची चलने लगेगी। शत प्रतिशत ऑटोट्रिकेशन के लिए आला अफसरों के निर्देश पर ये कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ऐसा हुआ तो करीब 9000 परिवारों के सरकारी राशन पर रोक लगनी तय है और केंद्र सरकार के निर्देश अनुसार one nation one ration card योजना को देश भर में लागू किया जाएगा और जिसके तहत उपभोक्ताओं के स्मार्ट राशन कार्ड बनाए जाने हैं। इस नए राशन कार्ड से उपभोक्ता देश भर में कहीं से भी किसी भी राशन की दुकान से अपने कोटे का खाद्यान्न ले सकेंगे। लेकिन इससे पहले खाद्य आपूर्ति विभाग को सभी राशन कार्ड धारक परिवार के मुखिया और कार्ड की सभी यूनिटों को आधार से लिंक करना था। नैनीताल समेत सभी जिलों में राशन कार्ड धारक परिवार के मुखिया का आधार लिंक करने की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, जिसके बाद यूनिटों के आधार पर लिंक कराने थे और जिसके तहत राशन कार्ड धारक परिवार के प्रत्येक सदस्य को अपने क्षेत्र के सरकारी सस्ता गल्ला विक्रेता के माध्यम से आधार लिंक कराना था। और इसके बावजूद जिले में एनएफएसए के तहत सफ़ेद और लाल राशन कार्डों से जुड़ी अट्ठानवे हजार यूनिटों का आधार लिंक नहीं हो सका। ऐसे में इन सभी को फर्जी मानते हुए निरस्त करने के आदेश शासन से मिले हैं और बीते साल दिसंबर में इन यूनिटों को निरस्त कर दिया गया है।